हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का genuine classes में। सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। 10वीं पास विद्यार्थियों के लिए एक और सरकारी नौकरी का नोटिफिकेशन सामने आ गया है दोस्तों। सबसे बड़ी खुशखबरी, अगर आपने 10वीं पास कर रखी है, आपकी उम्र 18 साल है मिनिमम और मैक्सिमम 25 से 27 साल है, तो आपके लिए जो है यहां पर सेंट्रल लेवल पर एक काफी बड़ी वैकेंसी का नोटिफिकेशन सामने आ रहा है। तो दोस्तों इसकी कंप्लीट डिटेल मैं आपको बताने वाला हूं, इसके फॉर्म कब से कब तक भरे जाएंगे, इसकी एग्जाम कब होगी, इसका एग्जाम पैटर्न क्या है, सैलरी कितनी मिलती है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सारी इंफॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूं। तो अंत तक इस वीडियो को जरूर देखें। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों नई सरकारी भर्ती 2024 से 10वीं पास विद्यार्थियों के लिए, अगर आपने 10वीं पास कर रखी है तो आपके लिए यहां पर बंपर वैकेंसी आ रखी है दोस्तों। वेतन इसमें 30,000 आपको मिलने वाला है, क्योंकि ये सेंट्रल की जॉब है, इसलिए इसमें स्टार्टिंग में ही आपको इन हैंड सैलरी यहां पर 30,000 रुपए मिलेगी। और इसके जो आवेदन है वो भी 8 फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले कि आवेदन दोस्तों कब से स्टार्ट हो रहे हैं। 8 फरवरी से आपके दोस्तों आवेदन स्टार्ट होंगे, 8 मार्च 2024 तक आवेदन भरे जाएंगे। यानी दोस्तों इस महीने की 8 तारीख से फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं और अगले महीने की 8 तारीख तक फॉर्म चलेंगे। एक महीने आपके यहाँ पर फॉर्म चलने वाले हैं, एक महीने तक फॉर्म भरे जाएंगे। ऑनलाइन मोड से आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल होगा दोस्तों। फॉर्म की जो फीस है वो क्या रखी गई है, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, ओबीसी से हैं, ईडब्ल्यूएस से हैं तो आपके हंड्रेड रुपीज फॉर्म फीस रहेगी। अगर आप दोस्तों एससी से हैं, एसटी से हैं, पीएच कैटेगरी आपकी या फीमेल है तो आपकी कोई भी फॉर्म की फीस नहीं लगेगी। अब हम बात करते हैं दोस्तों आयु सीमा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, जिस यहां पर भर्ती की मैं बात कर रहा हूं जिसकी योग्यता 10वीं पास है, ये D triple S B board Delhi subordinate department की ये वैकेंसी है, दिल्ली बोर्ड की ये भर्ती है, जिसमें एमटीएस पदों पर वेरियस यानी एमटीएस के वेरियस पोस्ट पर यहां पर वैकेंसी आ रखी है। दिल्ली के अलग अलग डिपार्टमेंट्स में ये वैकेंसी निकली हुई है दोस्तों। तो यहां पर मिनिमम 18 साल एज मांगी है, मैक्सिमम 25 है। कुछ पोस्ट के लिए, कुछ डिपार्टमेंट के लिए 25 है और कुछ डिपार्टमेंट के लिए यहां पर 27 रखी गई है। एमटीएस पोस्ट नहीं दोस्तों, मल्टीटास्किंग स्टाफ आप सभी को पता है। एंड योग्यता की बात करें सिर्फ 10वीं पास, ओनली 10वीं पास, किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से अगर आपने 10वीं पास कर रखा है तो आप इस भर्ती के लिए फॉर्म लगा सकते हैं, ठीक है। सैलरी की अगर हम बात करें दोस्तों, सैलरी कितनी मिलेगी, तो हम यहां पर सैलरी की बात कर लेते हैं। मिनिमम आपकी सैलरी 18,000 होने वाली है, मैक्सिमम 56,900, यानी बेसिक पे बता रहा हूं मैं, बेसिक पे स्टार्टिंग में 18,000 रहेगा। सैलरी तो आपको 30,000 मिलेगी, लेकिन बेसिक पे, क्योंकि ग्रुप सी की पोस्ट है, किसकी पोस्ट है दोस्तों, ग्रुप सी की पोस्ट है, लेवल फर्स्ट की यहां पर सैलरी मिलेगी मिनिमम 18,000 से लेकर 56,900 तक आपकी बेसिक पे जाएगी। फिर आपका टीए डीए सबको जुड़कर आपकी जो यहां पर सैलरी है वो हो जाएगी दोस्तों 30,000। तो स्टार्टिंग में ही आपको, क्योंकि सेंटर की जॉब है तो बढ़ी वेतन मिलता है, प्रोविजन पीरियड का कोई वहां पर सिस्टम नहीं होता है, आप सभी को पता है, ठीक है। अब दोस्तों फॉर्म भर दिया, सारी बेसिक डिटेल मैंने आपको बता दी, एज लिमिट बता दी है, qualification बता दी है, किसी प्रकार का कोई डिग्री डिप्लोमा नहीं चाहिए, सिर्फ 10वीं पास चाहिए। अब यहां पर मैं आपको बताता हूं कि ये जो dsssb board की एमटीएस पद पे जो वैकेंसी है, इसका जो एग्जाम पैटर्न है वो क्या रहेगा। एग्जाम पैटर्न से पहले मैं सिलेक्शन प्रोसेस बता देता हूं। इसमें दोस्तों टीयर फर्स्ट होगा और टीयर सेकंड होगा। टीयर फर्स्ट और टीयर सेकंड क्या है? टीयर फर्स्ट तो दोस्तों आपका यहां पर सीबीटी हो जाएगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो जाएगा, जिसमें 200 प्रश्न आएंगे 200 नंबर के। टीयर टू में दोस्तों आपका स्किल टेस्ट होगा। क्या होगा? स्किल टेस्ट होगा, ये ध्यान रखना है। तो जो टीयर फर्स्ट में क्वालिफाई करेंगे वही टीयर टू में जा पाएंगे। उसके बाद में आपका फाइनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, डेवी होगा, और उसके बाद में आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। तो यहां पर जो आपका टीयर फर्स्ट होगा, जो टीयर फर्स्ट होगा दोस्तों उसका पैटर्न क्या है, 200 एमसीक्यू जाएंगे, 200 मार्क्स का आपका पेपर होगा और 2 घंटे का पेपर होगा। कितने घंटे का? 2 घंटे का, ठीक है ना। अगर हम दोस्तों यहां पर बात करें रीजनिंग के 40% आएंगे 40 नंबर के दोस्तों, ठीक है ना। जीके के 40% आएंगे 40 नंबर के, हिंदी के 40% आएंगे 40 नंबर के, मैथ के 40% आएंगे 40 नंबर के और इंग्लिश के 40% आएंगे 40 नंबर के। ये दोस्तों इसमें 5 सेगमेंट होने वाले हैं, ठीक है ना, 5 सेगमेंट होने वाले हैं, आप देख सकते हैं। और रीजनिंग के 40% रहेंगे 40 नंबर के। रीजनिंग में जितने भी टॉपिक्स हैं आपके वो सारे आएंगे, सबसे सवाल बनेंगे। सामान्य ज्ञान की बात करें दोस्तों, इसमें जो India लेवल का सामान्य ज्ञान आएगा, इसमें जो सामान्य ज्ञान आएगा वो दोस्तों India लेवल का यहां पर सामान्य ज्ञान पूछा जाएगा। हिंदी की बात करें, हिंदी में पूरा जो आपका व्याकरण है, है ना, वो पूरा पूछा जाएगा। तो यहां पर 40 क्वेश्चन 40 नंबर के आपके हिंदी आएगी। मैथ्स, मैथ्स इसमें अर्थमेटिक भी आ जाएगी और इसमें एडवांस मैथ भी आ जाएगी, 40 क्वेश्चन 40 नंबर के। इंग्लिश के दोस्तों इंग्लिश लैंग्वेज भी इसमें है, कॉम्प्रहेंशन या इंग्लिश की हम बात करें बेसिक ग्रामर या कॉम्प्रहेंशन आएगी, तो यहाँ पर 40% 40 नंबर के हो जाएंगे। तो जिनकी लैंग्वेज अच्छी है, क्योंकि 80 सवाल तो लैंग्वेज से ही आ रहे हैं, इसके अलावा जी के रीजनिंग के 80 सवाल हो गए। मैथ अगर आपकी कमजोर भी है थोड़ी बहुत तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है कि बाकियों में आप अच्छे नंबर लिया हो, मैथ में अगर आप 20 भी नंबर लाओगे तो काम चल जाएगा। तो ये आपका दोस्तों एग्जाम पैटर्न रहने वाला है, बिल्कुल बेसिक एग्जाम पैटर्न है, बिल्कुल आसान है। आप सिर्फ टीयर फर्स्ट क्वालिफाई करो, फिर आपका बेसिक सा स्किल टेस्ट होगा, उसके बाद में आपको यहां पर जो है पोस्टिंग मिल जाएगी। तो बहुत जल्दी आप देख सकते हैं कि मल्टीटास्किंग स्टाफ की ये पोस्ट है, जिसमें पोस्ट कोड यहां पर दे रखा है। तो वेरियस, अ, अ, यहां पर जो है पोस्ट है, वेरियस डिपार्टमेंट में पोस्ट है, जैसे यहां पर एमटीएस का वुमेन चाइल्ड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के अंदर यहां पर, अ, वैकेंसी आई हुई है, हर कैटेगरी के हिसाब से अलग अलग दे रखी है। अ, एमटीएस की सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट में आपके ट्रेनिंग एंड टेक्निकल एजुकेशन में, प्रिंसिपल अकाउंट्स ऑफिस में, लेजिस्लेटिव असेंबली, अ, सेक्रेटरीट में, चीफ, अ, आपके जो है इलेक्शन ऑफिसर में, दिल्ली सबऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेट जो सर्विस है इसके अंदर, तो हर डिपार्टमेंट के अंदर दोस्तों वैकेंसी निकली हुई है। टोटल 600 वैकेंसी है। अगर मैं वैकेंसी की बात करूं तो यहां पर जो है पांच सौ सड़सठ, सिक्स हंड्रेड, पांच सौ सड़सठ है, मतलब टोटल अगर देखें कंप्लीट यहां पर पोस्ट 567 यहां पर पोस्ट है, 600 के आसपास, मतलब 567 यहां पर टोटल पोस्ट रहेंगी, ठीक है।
पोस्ट पर मत जाइए, आपको एक पोस्ट लेनी है। अगर आपकी तैयारी मजबूत है और अगर आपने 10वीं पास कर रखा है, सिर्फ नौकरी चाहिए, तो इससे बेहतर जॉब आपको नहीं मिलेगी। दिल्ली के दिल्ली में जॉब आपको जो है लोकेशन रहेगी, काम आप सभी को पता है, सिर्फ ऑफिस का वर्क इसमें करना होता है, ठीक है। तो उम्मीद है राजस्थान के जितने भी स्टूडेंट्स हैं इसके लिए फॉर्म लगा सकते हैं, ना केवल राजस्थान, पूरे भारत में किसी भी स्टेट के युवा साथी इस पर फॉर्म लगा सकते हैं। तो इस प्रकार की और इंफॉर्मेशन अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, शुक्रिया।